तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे mumbai indians की। एमआई के स्क्वाड में जो टोटल ओवरसीज प्लेयर्स हैं, उनमें से कौन से वो चार बेस्ट ओवरसीज प्लेयर्स होंगे जो आपको एमआई की प्लेइंग इलेवन में नजर आएंगे। तो mumbai indians की बात करें तो इनके पास एक से एक खतरनाक ओवरसीज प्लेयर्स हैं और इस साल के ऑक्शन में इन्होंने Australian young allrounder Cameron Green को साढ़े सत्रह करोड़ में खरीदा है। तो mumbai indians के ओवरसीज प्लेयर्स पर एक नजर डालते हैं तो ये है एमआई के ओवरसीज प्लेयर्स। डेवाल्ड ब्रेविस हैं, टिम डेविड हैं, त्रिस्तान स्टब्स हैं, Jofra Archer, Jason Behrendorff, Cameron Green, Jhye Richardson और ड्वेन येंसन। तो ये टोटल आठ ओवरसीज प्लेयर्स हैं एमआई के पास। अब इनमें से बेस्ट चार कौन से हैं जो एमआई की प्लेइंग इलेवन में देखने को मिलेंगे? तो फर्स्ट ओवरसीज प्लेयर है एमआई के डेवाल्ड ब्रेविस। जैसा कि हम सभी जानते हैं, इनको बेबी एबी के नाम से भी जाना जाता है। ये क्लीन स्ट्राइकर है, बॉल के 360 डिग्री एबिलिटी रखते हैं, जैसे एबी डिविलियर्स बैटिंग किया करते थे वैसे ही बैटिंग करते हैं ये भी, और सिंगल हैंडेडली मैच को अपोजिशन के हाथ से निकाल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी सिक्स हिटिंग एबिलिटी है इनकी और पावर प्ले का बहुत अच्छा फायदा उठाते हैं। और मुंबई के पास सूर्या भी है, तो इन दोनों की कैमराडरी बहुत खतरनाक दिखेगी इस साल के आईपीएल में। जो सेकंड ओवरसीज प्लेयर हैं जो आपको प्लेइंग इलेवन में स्ट्रेट अवे देखने को मिलेंगे वो हैं टिम डेविड। टिम डेविड भी Singapore born Australian middle order batsman है, एक पावर हिटर है ये भी। इनकी स्ट्राइक रेट भी बहुत खतरनाक ही रहती है टी ट्वेंटीज में, और मिडिल ऑर्डर में आपको ये बैटिंग करते हुए नजर आएंगे हमेशा। एज अ फिनिशर भी इनका रोल रहता है टीम में, और कभी-कभी जरूरत पड़ने पर ये पार्ट टाइम ऑफ ब्रेक भी कर लेते हैं। एक यूटिलिटी प्लेयर कहे जा सकते हैं टिम डेविड। वहीं अगर थर्ड ओवरसीज प्लेयर की बात करें तो वो होंगे कैमरन ग्रीन। कैमरन ग्रीन एक यंग ऑलराउंडर हैं, एक जेन्युइन पावर हिटर हैं, और इनकी फास्ट बॉलिंग जो है वो भी बहुत अच्छे पेस के साथ करते हैं ये, और एक विकेट टेकर हैं ये भी। कंप्लीट पैकेज लेके आएंगे ये टीम में। तो इस साल मुंबई ने इन पे पैसे भी बहुत ज्यादा खर्च किए हैं, तो देखते हैं किस तरीके से ये रिटर्न्स देते हैं मुंबई को इस साल। वहीं जो चौथे ओवरसीज प्लेयर हैं वो हैं इंग्लैंड के fast bowler Jofra Archer. Jofra Archer को एमआई ने एक साल और पहले ही खरीदा था, पिछले सीजन में ये खेले नहीं थे क्योंकि ये इंजर्ड थे। तो जोफ्रा आर्चर एक टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट बॉलर हैं, एक जेन्युइन विकेट टेकर हैं। इनके पास एक बहुत ही अच्छी यॉर्कर है, काफी अच्छी टो क्रशिंग यॉर्कर मारते हैं ये, और इनकी भी एबिलिटी बहुत ही अच्छी है, सिंगल हैंडेडली गेम चेंज कर सकते हैं ये कभी भी। तो बहुत ही अच्छे ऑप्शन है एक बॉलिंग में एमआई के पास। तो ये थे एमआई के बेस्ट चार ओवरसीज प्लेयर जो एमआई की प्लेइंग इलेवन में हमेशा देखने को मिलेंगे, और ये चार एमआई टीम की स्ट्रेंथ साबित होंगे इस सीजन में। इनसे एमआई की एक परफेक्ट इलेवन देखने को मिलेगी, और एमआई के पास सारी टीम से मजबूत चार प्लेयर्स का फॉरेन लॉट है, और मुंबई इस बार इनसे अपनी छठवीं ट्रॉफी की उम्मीद कर सकता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है एमआई के बेस्ट चार ओवरसीज कौन से होने चाहिए, वो आप कमेंट करके हमें जरूर बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब करो। Thank you.